आज हम आपके लिए बहुत ही आसान तरीके से हलवाई वाली रबड़ी घर पर बनाना बताएंगे। इसे बनाना बहुत ही आसान है, एकदम दानेदार आपकी रबड़ी बनकर के तैयार होगी। हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सबका SUCHITRA RASOI में। इसके लिए हमने कढ़ाई को गैस पर रखा है, उसमें हमने डेढ़ गिलास दूध लिया है, मतलब कि पौन लीटर के समथिंग हमारा ये दूध है। उसे हम हाई फ्लेम पर एक उबाल आने तक छोड़ देंगे, एक उबाल आने देंगे उसे हाई फ्लेम पर। आप लोग देख सकते हैं इसमें उबाल आ चुका है। अब फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे। अगर आप लोग मीडियम फ्लेम रखेंगे तो दूध को हमें ज़्यादा चलाना पड़ेगा, क्योंकि उसकी जो मलाई होती है उसे हमें दूध में मिक्स करना होता है। मलाई को हमें साइड में जमने नहीं देना है और इसे हमें चलाते रहना है। अगर आपको मेहनत कम करनी है तो इसकी फ्लेम को लो कर दो। तो फ्लेम हम मीडियम नहीं रखेंगे, लो फ्लेम पर हम आराम से पकने देंगे और बीच-बीच में हम इसे चलाते रहेंगे। अगर आप हाई फ्लेम पर रखेंगे तो हाई फ्लेम पर भी हमारी रबड़ी जल्दी बन जाएगी और इसे चलाना पड़ेगा। आप लोग देख सकते हैं मैंने मीडियम फ्लेम रखी है। मीडियम फ्लेम पर अच्छे से हमारी रबड़ी पक रही है। हमें साइड साइड से जो मलाई जम रही है उसे हमें मिक्स करना है दूध में, इसे साइड में हमें जमने नहीं देना है। आप लोग देख सकते हैं इसे थोड़ी थोड़ी देर बाद हमें इसे चलाना है। इसी तरीके से साइड में हमें नहीं जमने देना है। देख सकते हैं ये इस तरीके से इसमें मलाई पड़ती है। आपकी रबड़ी एकदम दानेदार हलवाई जैसी रबड़ी बन करके तैयार हो गया। अगर आप लोग इस तरीके से रबड़ी बना करके तैयार करेंगे तो। जब ये हाफ़ दूध रह गया है, जितना हमने दूध लिया था उसका हाफ़ रह गया, तब इसमें हमने दो इलायची के दाने को डाल दिया है निकाल करके। अगर आपके पास खड़ी इलायची है तो आप इसे कूट करके भी डाल सकते हैं, वरना इस तरीके से भी डाल सकते हैं, तब भी इलायची का फ्लेवर आ जाएगा और इलायची का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अगर आपके पास इलायची पाउडर हो तो आप इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं, अगर ना हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। दूध को हमने पका लिया है। जब दूध हमारा एक चौथाई दूध रह जाएगा तब उसमें हम दो चम्मच चीनी डालेंगे। चीनी को हमें ज़्यादा नहीं डालना है, हम कम चीनी डालेंगे तो हमारी हलवाई वाली रबड़ी का स्वाद आएगा। उसके बाद हमने दो आठ से दस पीसेस लिए हैं काजू के। काजू को हम ग्राइंडर में ग्राइंड करके उसके बाद हम इसमें डाल देंगे तो उससे एकदम दानेदार हमारी रबड़ी बनेगी और काजू का जो फ्लेवर आता है वो भी बहुत स्वादिष्ट रबड़ी बन करके तैयार होगी।
इससे फ्लेवर भी अच्छा आएगा, स्वाद भी अच्छा आएगा और आपकी एकदम दानेदार बनेगी। अगर आपको और ज़्यादा दानेदार बनानी है तो इसके लिए आप एक चम्मच दही डाल दें और दही डालने के बाद इसे कंटिन्यू चलाते रहें तो भी आपकी दानेदार रबड़ी बनकर के तैयार होगी। अब आप लोग देख सकते हैं इसे मैंने मीडियम फ्लेम पर छोड़ दिया है और एकदम बहुत अच्छी रबड़ी बन कर के तैयार हो गई। आप लोग देख सकते हैं दूध हमारा बहुत अच्छे से गाढ़ा हो चुका है, साइड साइड से आप लोग देख सकते हैं। जब हमारी रबड़ी बनने वाली होती है तब हमें इसे कंटिन्यू चलाना होता है, क्योंकि मलाई हमारी बहुत जल्दी जल्दी पड़ने लगती है और दूध नीचे लगने का भी डर रहता है। इसी तरीके से हम चलाते हुए रबड़ी को बना करके तैयार कर लेंगे। आप लोग देख सकते हैं कितना दूध गाढ़ा हो गया है। अब आप लोग जितना मतलब कि इसे गाढ़ा रखना चाहें आप उतना गाढ़ा रख सकते हैं, क्योंकि ये ठंडा होने के बाद और ज़्यादा गाढ़ी होती है। तो इतना गाढ़े पे हम गैस को ऑफ़ कर देंगे। अगर आप लोग थोड़ा और थिक पसंद करते हैं तो इसे थोड़ा पाँच मिनट और पका लें। अब हमारी रबड़ी बन कर के तैयार है, एकदम दानेदार। आप लोग देख सकते हैं कितनी दानेदार हमारी रबड़ी बन कर के तैयार हुई है। तो अब आप इसे सर्व कर सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं। और अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thank you.